आज हम जानेंगे tirthankar नाम कर्म उपार्जन के 20 बोलों के बारे में। जो भी इनकी आराधना उच्च भावों से करता है उनके tirthankar नाम कर्म का बंध होता है। इन 20 में से किसी एक पद की आराधना से भी नाम कर्म का उपार्जन हो सकता है। मूल है उच्च भाव, गहरी भक्ति, अटूट दृढ़ श्रद्धा, इनका होना जरूरी है। तो अब जानते हैं tirthankar नाम कर्म उपार्जन के 20 उपाय। पहला है अरिहंत भगवंतों की भक्ति, बहुमान और गुणानुवाद करके। दूसरा उपाय है सिद्ध भगवंतों की श्रद्धा, भक्ति, स्तवन आदि से बहुमान करके। तीसरा उपाय है प्रवचन, यानी जिनेश्वर भगवंतों द्वारा प्ररूपित द्वादशांगी रूप निग्रंथ प्रवचन की भक्ति बहुमान करके। चौथा उपाय है गुरु यानी आचार्य का बहुमान करके, भक्तिपूर्वक वस्त्र, पात्र, अनुकूल आहार आदि से वात्सल्य करके। पांचवा उपाय है स्थविर, 20 वर्ष की दीक्षा वाले, दीक्षा पर्याय वाले स्थविर, स्थानांग समवायांग के ज्ञाता श्रुत स्थविर की भक्ति करके। छठा उपाय है बहुश्रुतपन, यानी बहुश्रुतपन को प्राप्त हुए महात्माओं साधुओं की सेवा करके। सातवां है तपस्वी मुनिवरों की सेवा या वैयावृत्य करके। आठवां है ज्ञान, वाचना पृच्छना आदि से सूत्र, अर्थ और दोनों की साधना करते रहने से tirthankar नाम कर्म का उपार्जन होता है। नौवां उपाय है दर्शन, यानी शंका, कांक्षा आदि दोषों से रहित, स्थैर्य आदि गुणयुक्त और क्षमा आदि लक्षण वाले सम्यक दर्शन की आराधना करके। दसवां उपाय है विनय, ज्ञान, दर्शन, चारित्र आदि का विनय करके। ग्यारहवां उपाय है सुबह और शाम यानी प्रातः सायं दोनों समय भावपूर्वक भावपूर्वक सट आवश्यक करने से यानी प्रतिक्रमण करने से। बारहवां उपाय है व्रतों का शुद्धतापूर्वक निरतिचार यानी बिना दोष लगाए पालन करने से। तेरहवां उपाय है शुभ ध्यान से समय को सार्थक करने से। चौदहवां उपाय है यथाशक्ति तप का आचरण करने से। पंद्रहवां उपाय है अभय सुपात्र दान देने से।
सोलहवां उपाय है वैयावृत्य, यानी आचार्य, उपाध्याय, स्थविर, तपस्वी, ग्लान, नवदीक्षित, साधर्मिक, कुल, गण और संघ की यथा योग्य सेवा करने से। सत्रहवां उपाय है आकुल व्याकुलता छोड़कर समाधि भाव रखकर और गुरु आदि की यथा योग्य सेवा करके उन्हें समाधि भाव में रखने से। अठारहवां उपाय है नवीन ज्ञान का अभ्यास करते रहने से। उन्नीसवां उपाय है श्रुत, सम्यक श्रुत का शुभ भावपूर्वक प्रचार करके और श्रुत का अवर्णवाद दूर करके। बीसवां उपाय है धर्म प्रभावना, उपदेश और प्रचार आदि से धर्म की प्रभावना करने से। तो tirthankar नाम कर्म की परम शुभ पुण्य प्रकृति का बंध इन बीस प्रकार के उपायों से। तो tirthankar नाम कर्म की परम शुभ पुण्य प्रकृति का बंध बीस प्रकार की उत्तम आराधना से होता है। इनमें से किसी एक पद की आराधना से भी tirthankar पद की प्राप्ति हो सकती है। अगर कोई सारे ही पदों की आराधना करे तो ये तो और भी अच्छी बात होगी। उत्कृष्ट भावों से आराधना हो तो tirthankar पद प्राप्त करने की योग्यता आ सकती है। तो इन बीस पदों में आप कौन से पद की आराधना रोज करते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।